आते हैं हैं आपको हम एक आईएस लेविल का किस्सा सुनाते हैं यह किस्सा हमें सुनाया था शेख अल-हमीदी शेख अल-परवेश यह सब हैं कौन जीज़जी यह सब नहीं यह एक है और वो जो है साउदी अरिविया के एक आईएस लेविल के हमार जैसे बहुत बड़े इंसान तोते यह जल्दी आना अरे भी आप समझ क्यू नहीं रहे हैं एक बार में हमारे पास टाइम नहीं है हमारी जवानी बीती जा रही है टिकट लगा के देखो भाई वो कहना हमें सफ जल्दी कहिए जवानी बीती जा रहे है टिकट लगा गया हमें आपके ससुराल वालों ने शगन में एक पोशाक दियोगी क्रीम कलर की पोशाक वह हम लेने आये हैं क्यों भाई जी वह बिचो अली गंज की बिमला है हम बेखूप समझाए क्या हमें आपने जाके चुट्ट बीती जा रहे है टिकट लगा के हाँ जी अचली क्या वहाना कि हमारी बेहन की शादी है और हमारे जीजा जी को वह क्रीम कलर की पोशाक बहुत पसंद आगी और उन्हेंने काया कि अगर वह पोशाक नहीं मिली तो वह घोडी नहीं चड़ेंगे तो और वह खरीदने भी तो वह हमें वापस दे दीजे प्लीज अरे भाई देखो वह पोशाक तो मैं तुमें नहीं दे सकता वह कहना हमारी होने वाली मिसीज ने खास फोन करके हमें कहा कि शादी में वही ड्रस पहना देखिए चुटन जी हम आपको उसके पूरे पैसे देने को तयार है अरे अरे हमें पहले ही 17 लड़कियों ने रिजेक्ट कर दिया है बड़ी मुश्किल से एक मानी है उसे नराज करके हम शादी नहीं तुड़वा सकते देखिए वो पोशाक हमारे लिए बहुत ज़रूरी है अरे पगला गए हो क्या हमें भी तो शादी करने है भाई जवानी बीती जा को समझनी की कोशिश की दिये जवानी बीती जा रही है टिकेट लगा के देखिया बात को समझ नहीं रहें समझे न प्लीज देखिया आप इतना कह रहे हैं तुम आपके लिए इतना कर देते हैं कि आप ये ड्रेस हमारी शादी के बाद ले जाएगा दो दिन के लिए अरे अगले ही मिने हमारी पंद्रा तरिक को शादी है अरे ऐसे कैसे ले जाएंगे आपसे? हमारे चाचा जी हमसे नाराज हो जाएंगे अरे अभी तो कह रहा है थे तुम हमारे जीजा जी को चाहिए हां मतलब चिट्टी वही और एड्रेस चेंज टिकट लगाके नहीं हमारा मतलब है कि वह हमारे चाचाजी की बेटी की शादी है ना इचलिए अरे देखे भाई हमें परेशन मत कीजी हम सुबे से वैसे ही बहुत परेशान है देखे जवाणी बीती जा रही है टिकट लगा के हां पलीज केह दियाना टिकट लगा के ये पुशा का आप नहीं मिलेगी इन्हें गए तोते